नमस्कार, न्यूज फ्लैश में आपका स्वागत है और अब खबर विस्तार से। युवा हिंदू गोरक्षा सेवा समिति के तत्वाधान में संचालित पीड़ित गोवंश चिकित्सालय के लिए दूसरी एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत की गई है। इसका बुधवार को रघुवर दास महाराज बरवाली व बालकदास महाराज बरवाला के द्वारा शुभारंभ किया गया। आचार्य पंडित विमल पारिक ने मंत्रोच्चार किया। महामंडलेश्वर रघुवर दास महाराज ने कहा कि गौ सेवा से पुण्य के साथ मन को भी शांति मिलती है। विधायक रूपाराम मुरावतिया ने कहा कि गौ सेवा सबसे पुनीत कार्य है, सभी को मिलकर सहयोग करना चाहिए। कांग्रेस जिलाध्यक्ष जाकिर हुसैन गैसावत ने कहा कि गोवंश के इलाज और सेवा में सभी को बढ़ चढ़कर भाग लेना चाहिए। समिति के संस्थापक पूरणमल कुमावत ने बताया कि समिति द्वारा एक एम्बुलेंस संचालित की जा रही है, जिसके बाद जन सहयोग से दूसरी आधुनिक एम्बुलेंस शुरू की गई है। इसमें पीड़ित गोवंश के इलाज में और अधिक सहयोग मिलेगा। इस मौके पर विधायक रूपाराम मुरावतिया, नागौर कांग्रेस जिला कमेटी अध्यक्ष जाकिर हुसैन गेसावत, पूर्व विधायक श्रीराम भीचर, सरपंच जूसरी प्रकाश भाकर, नारायण सिंह मीटकिया, पार्षद मोहम्मद असलम चौधरी, कांग्रेस सेवादल के अनवर अली गहलोत, Makrana Rico area marble association के अध्यक्ष भागुराम आंवला, आचार्य पंडित विमल पारीक, ए के कुरैशी, श्याम सुंदर पारीक, एडवोकेट बजरंगलाल व्यास, संरक्षक मोहन सिंह चौहान, संस्थापक पूरणमल सुरेश कुमावत, अंकित तंवर, श्याम सिंह गुणावती, देवेंद्र सिंह गुणावती, तेजपाल बागड़ी, रमेश बागड़ी, विजय विश्नोई सहित अनेक लोग मौजूद थे।